हलो फ्रेंड्स आप जो ये सक्यूलेंट प्लांट देख रहे हैं ये कैक्टस की तरह ही एक डेजर्ट प्लांट है जो की अपनी लीव्स और स्टेम्स में पानी स्टोर कर सकता है इन्हें संलाइट बहुत पसंद है और इनको पानी तब दें जब सॉयल की टॉप लेयर ड्राय हो जाए तब आप इनको पानी दें ओवर वाटरिंग अगर आप करेंगे तो जो इनकी रूट्स है वो गल जाएंगी और इनको किसी तरह का फॉर्टिलाइजर की कोई ज़रूरत नहीं है और यह जो प्लांट है यह बहुत इजली हम मल्टिप्लाय कर सकते हैं इने कटिंग स इनको मल्टिप्लाय करना चाहते हैं तो सिंपली हमें इनकी जो लीफ है उसको ट्विस्ट करना है उसके बाद हमें कुछ दिन का वेट करना है ताकि इनकी लीफ पर कैलस डिवलप हो जाए और 3-4 डेस के बाद जब इनकी लीफ पर कैलस डिवलप हो जाएगा तो कुछ दिन झाल झाल जब यह लीफ ऐसी स्टेज पर पहुँच जाए कि इस लीफ से एक हेल्दी प्लांट ग्रो होना शुरू हो जाए तो आप इसे बड़े कंटेनर में ट्रांसफर करें और ऐसी जगा रखें जहां इसे प्रॉपर संलाइट मेलें